करिश्मा सिंग्ग मैडम सर ये क्या हो रहा है मैडम सर इधर अपने ही टीम का भरोसा डूड रहा है और उधर वकिल मा की धमकी डिपार्टमेंट से कोई सपोर्ट नहीं है चिंगारी गैंग समझ में नहीं आ रहा है करें तो आखिर क्या करें चारो तरफ सी मुसीबते आई रहे हैं हमारे थाने पर पुषपाजी, हमें भी समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें, मुश्किले बढ़ती जा रही हैं, लेकिन कोई भी सल्यूशन नजर नहीं नहीं आ रहा है सच में, इतना लाचार और बेबस आथ से पहले कभी महसूस नहीं किया है हमने लेकिन अब जो कुछ भी हो, तरीका तो निकालना होगा और कोई अप्शन नहीं हमारे पास, फोर्स चाहे हो या ना हम खुद अकेले जाएंगे रंग्रेस गली और उस लड़के को छुडा कर लेंगे ये, ये क्या कह रहे हैं आप मैडम से, आप वहाँ अकेले बिलकुल नहीं जाएंगे आप करिश्मा जी को साथ लेकर जाएए ना, इतना तो कर सकती है आप हमारे लिए हाँ, लेकिन करिश्मा सेंग है कहाँ कायग माया कशी है, इकड़ी है, इधर आ, अब वो तेरा सिर फिरा आशिक तेरा पीछा तो नहीं करता ना, कंग तो नहीं करता तेरे को करेगा कैसे जी-जी, मार मार के फिरकनी जो बनाई है मैंने उसकी आज के बाद इसको तो क्या, किसी भी औरत ने देखेगा ना, तो सब से पहले उससे राखी बदवाएगा उसके बाद सद्धा से असरवाद लेगा उसकी अकल तो ठिकाने लग गए शिवानी जी, पर, पर क्या एक नई मुसीबत पीछे पड़ गई है ओफिस के नई बॉस ने जीना मुश्किल कर दिया है जब देखो तब कपडों के अंदर जाकता रहता है पूरे टाइम गंदी घिनावनी नेजर से घूरता रहता है अजकल तो आसपास भी होता है ना, तो घिनाती है कोई मौका नहीं छोड़ता है छूने का, छेरने का, फाइदा उठाने का अब तो ऐसा लगता है कि जो भी छोड़ दू उससे क्या होगा? वहाँ कोई और मिल जाएगा, वो भी यही करेगा अरे ये मर्दों की नसल हर जगे है, सब जगे है ये लोग अपना पीछा नहीं छोड़ने वाले कब तक भागती रहेगी तुम्हें और क्या करूँ जीजी देख माया, सबसे पहले तो तू मेरा ये काम कर माचिस? घर में मंदिर तो होगा ना है जीजी? तो जा कर मेरी तरफ से दिया जला दे जरूर जीजी, पर उसके लिए आप ये मुझे माचिस क्यों दे रही है माचिस मेरे पास है तो फिर जलाती क्यों नहीं है? खुछ जलाओ दूर कर अपने जिंदगी से इस अंधेरे को देख माया, माचिस हर औरत के अंदर होती है पस हम उसे जलाना भूल जाते है लेकिन जिस दिन ये माचिस जलती है न उस दिन औरत के जिंदगी के सारे अंधेरे अपने आप दूर हो जाते है देख माया, दूसरों के चिंगारियों से अपने घर के दिवाली नहीं मनाई जाती उसके लिए अंगारे खुद लगाने पड़ते है तुम सबको चिंगारी गैंग का मोहताज बनने की कोई जरुरत नहीं खुद चिंगारी बने और जाकर जलाकर खाप कर दोन सभी को जिनोंने तुम सबको कमजोर समझने की हिम्मत की और तू दुपारा तेरा वो बॉस अगर तुझे यहाँ वहाँ हाथ लगाएगा न तो उखार कर फैंग देना उसके हाथ को और चिंटा करने की कोई जरुरत नहीं है अब यसा ही हो गताई चलती आज की कारवाई शुरू की जाए मैडम से करिश्मा जी फोन ने उठा रही है कुश्मा जी हमें पता नहीं कि वैसा लग रहा है कि करिश्मा सिंग अकेली ही गई है रंग्रेज गली उस लड़के को छुडाने के लिए और अगर ऐसा है ना तो वह बहुत खत्रिन है क्या किया इसने आजो ताइस का नाम एकता है यो छिछोरा लड़का बली चौक का सारुप खान इसने आते जाते तंग करें जिन ना दूबर कर रखा इस लड़की का इसने आईपीसी इधारा 354 दी तीन साल की सीधी जेल और जुर्माना अलग फिर भी पुलीस ने छोड़ दिया क्यों ना बालिग है अब बहुत बालग माइनर उपर से अंबा हाई कोड की बड़ी वकील हम मतलब जाहिर है कि जानती है सेक्शन 10 जुविनायल जस्टिस अक्ट 2015 स्पेशल जुविनायल पुलीस को चार्ज देना पड़ता है जुर्म कोई भी हो किसी भी स्थिती में किसी भी अंडर एज गुनेगार को जेल में नहीं डाल सकते उम्र कम होने से गुना तो छोटा नहीं होता ना लेकिन कानून तो ये नहीं समझती ना ताई इसलिए तो अपने कोई आपर बैठना पड़ता है ना इंसाफी के दरारों की मरम्मत के लिए सही न्याय के लिए ये ऐसे अपरादियों को उनके किये का गंड देने के लिए मैडम सर हमने पता किया है आपका अंदा सब बिल्कुल सही था करिश्मा जी की फोन की लोकेशन रंग्रेज गली ही दिखाई दे रहा मतलब वो अकेली अनुच को छुडाने गई है ये सरा सर खुद खुशी है पुश्पा जी ये क्या किया अपने करिश्मा सेंग है शुजी शुजी रक्षा करना उन्हें सद्बुत्ति देना आवेश में कोई गलत कदम न उठा बैठ है कि दिखने रा सुनवाई चल रही है तो तेरा फोन क्यों चल रहा है वागर लगता है कोई अमेजनसी है नहीं इमर्जनसी नहीं है घर से फोन आ रहा है वह बहुत देर हो गई घर नहीं पहुचे तो थुड़क परेशान हो रहे होंगे इसलिए फोन कर रहे है सौरी वह अरे नहीं नहीं सौरी बोलने की कोई जरुवतनी है होता है और होना भी चाहिए घर वाले है चिंता होगी स्वाभाविक है चलो आओ सबसे पहले तुम्हारा इकेस निप्ताते है मैड़ी मैड़म सर मैड़म सर आप कहा जा रही है रंग्रेज गली हम करिश्मा सिंका अकेले नहीं जोड़ सकते हैं और उस लड़की अनिज को भी लेकर आने कोई अप्शन नहीं है हमें अकेले जाने होगा ठीके फिर हम भी चलते हैं आपके साथ पुश्वार जी नहीं आप महीं चल सकती प्लीज वो सेफ नहीं है सास देख आजगल की लड़कियों को जरा जरा से उमर में सास की बीमारिया पाले बेठी है रो मैं देती हूं तुझा सास की दवाई मैंने खुद बनाई है सास की कोई भी परेशानी हो ना जड से साफ रे अमा वो सास नहीं सास बोल रही है मदरिल्ला जब देखो तब एपनी बनाई हुई द्वाईयंच चिपका देती है बोलो सास उसी सास की बाद ओड़ी है वो भूत भरेशान करते है मुझे इंश बलटा सिधा बोलती है गालिया देती है बहुत मारती है देखो कितना मारती है मुझे देगा अरे देवा काफी ताजा गाव है सबसी में नमक जादा हो गया था तो सबसी काटने वाले चाकु से यह मुझे मारती है और यो बाकड़ बिल्ला यो बाकड़ भी लग्या कर रहा था वहां पर थारा मर्द जब इसकी माँ तारे को मार रही थी क्यों मैं हाम बजानी सकता था इसे भाई हो मैं उसका वो बैने मेरी इसकी चकल देखो मेरी शकल देखो इस एंगल से हम इसकी पती लग्या पुए है कैसे बोल रहे भाई पती क्या बचाएगा पती तो खुद सास के साथ मिलके मुझे इतना मारता है कल रात को तो मेरा गला ही दबा दिया था तो फिर तू रोकती क्यों नहीं उसको यह सब करने से मैं कैसे रोक सकती हूँ? वो मरत है हर चीज में मुझसे ज़्यादा ताकतवार है उसको मैं कैसे कुछ मोल सकती हूँ? ऐसे मैं तू इधर आए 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 अजय आए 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 हो में डार है की करिश्मों सिंग कहीं होश में जोच नक हो बैठा पुलीस की ट्रेनिंग नहीं भूली अब तक SI करिशमा सिंग हाथ छूते ही समझ गई थी कि ये हाथ घर में रोटी बेलने वाले नहीं लॉक अप में मुझ्रिमों को पेलने वाले ठोस, मजबूत, खुर्दूरे, कठोर, पुलीस के हाथ बताया नहीं थारे को किसी ने पुलीस वालों का आना बढ़ जित है यहां पर यहां पर आणने से पहले ना परमिसन लेनी पड़ती है हम लोगों की हमें यह आने के लिए किसी का परमिशन लेने का जरुरत नहीं है और इस लड़के को यहां से ले जाने का हम इरादा बना चुके हैं और उसके लिए हमें किसी के परमिशन का जरुरत नहीं है करिश्मा सेइप अब ठीक तो है ना देखिए हम पहुंच गए है हम रंग्रेज गली के बाहर मंदर आ रहे हैं नहीं आ सकती कौन वही जिसके जब्रे में से उसका शिकार छिनने आई हो शिवानी ताई और तू वही है ना मैला ताने की ऐसे चो असीना मलेक जजबातों वाली पाई करिश्मा सिंग आए खोदी देख लेना लेकर आती हूं मैं चलो हे शिव जी मैडम सर और करिश्मा जी सिर्फ दोनों ही गई है मौत के मूँ में उनकी रक्षा कीजिए अपनी क्रिपाउं का सुरिक्षा कवज उन पर बनाये रखी है चिंता मत कीजे पुषपाजी भगवान भी हमेशा ना सही और सच का साथ देते हैं हमको पूरा भरोसा अपने शेव भगवान पर वो हसीना मैडम को और करिश्मा मैडम को ने कुछ भी नहीं होने देंगे कहा है मेरा बेटा कहा है देखिए मैगम सरु उसे लाने ही गई है वो बस आती हूँ ठीक है फिर देखती हूँ अब पंधरे मिनिट में तुम्हारी हसीना मैडम क्या कर लेती है क्योंकि अब बारा बजने में सिर्फ पंधरे मिनिट बचे है और ये 15 मिनिट डिसाइड करेंगे कि अगले 16 मिनिट में तुम्हारा ये ठाना यहां रहेगा या नहीं हम यहां कोई फसाद करने नहीं आये हैं हम करिश्मा सिंग बिल्लू और उस लड़के अनुच को लेने आये हैं उन्हें छोड़ दो हम चुप चाप चले जाएंगे नहीं तो के करोगी मैडम खौकाल दिखाओगी पर वो तो यहां है वमारे कबजे में बात मान जाओ हम कोई खून खराबा नहीं करना चाहते वरना अगर हम अपने तरीके से इने ले गए तो बहुत से बेगुनाओं की जान जा सकती है चुप चाप उन्हें छोड़ दो इसमें सब की वलाई है उसूलों की बात है हसीना मलेक आज तक हमारी इस गली में ना ही किसी वर्दी वाले ने कदम रखा है और ना ही कभी रख पाएगा लेकिन तू पहली बार इस चौकट पर आई है तो इतना तो लिहास बनता ही है तेरा रोक हम आते हैं पहली बार आई हो चिंगारी के दरवाजे पे महमान बनकी इसलिए जाने दे रहे हैं अगली बार आओगी तो महमान बनकर ही आना पर दी मैं बता ना वर्ना यहां के लोग सम्मान से समसान पहुंचाना भी जानते हैं यह देख क्या रहा है एक धागा तक नहीं डाल सगे तुम सुई में डाला था ना अरे निकल गया था ना मगर तुम मेरी गलती है कि अरे आप बेकार में नो उल्लों की तरव बड़ी-बड़ी आंखे कड़के घुम रहा है निकल यहां सचल चल रहे बागड बिल्ले आप लोग ठीक है चीक आप शिवानी हम यह लड़का भी चाहिए यह एक वांटे अक्यूजड है इसे भी भेज दो हाँ हाँ छोड़ देंगे लेकिन पहले शिवानी की अदालत में इसकी सुनवाई होनी दे इस लड़की को अपने हिस्ते का इंसाफ मिल जाए इसने जो किया है उसको इसकी सजा मिल जाए फिर लेकर जाए इसको जहा लेकर जाना है हमें इससे कोई आपती नहीं क्या को सजा देना कानून का काम है तुम होते को नो दखल अंदाजी देने वाले दखल कहा दे रहे भाई हम तो उसी का काम कर रहे वो कहते हैं ना भगवान हर जगे नहीं जा सकता है इसलिए उसने मा को बनाया अपना भी कुछ वैसा ही है कानून हर जगे नहीं पहुंच पाता इसलिए तो हम बने हैं चिंगारी गैंग कानून हर जगे नहीं पहुंच पाता इसलिए तो हम बने हैं चिंगारी गैंग ताकि हम तुमारे कानून से उन नाउमीद लोगों को इनसाफ दिला पाए जो चीक तुम्हारे कानून के कानों तक नहीं पहुंचती ना, उसे हम सुनते हैं जो भाव तुम्हारे कानून के इंसाफ के मरहम तक नहीं पहुंचता ना, वहाँ पर हम अपने म्याय की आउशदी लगाते हैं उसे नासूर बनने से बचाते हैं माना की अनओफिशल ही सही, लेकिन काम तो हम कानून का ही कर रहे हैं ना? ये बड़ी-बड़ी बेकार की फैंसी बाते करके तुमने जो किया है ना, तुम उसे जस्टिफाइ नहीं कर सकते हो इंसाफ सूरज की रोष्णी की तरह होता है लेकिन इसका मतलब ये नहीं की फर्यादी हत्यार उठा ले, कानून अपने हाथ में ले ले, अपनी मनमानी करे, अपने हिस्से का अंधेरा मिटाने के लिए पुरी दुनिया में आग लगा दे इस तर्द की पीड़ा का अनुमान तुम जैसी खोकली पिलीस वाली औरत कभी लगाई नहीं सकती ज़बातो वाली बाई जिससे अपने वर्दी के उपर कभी कुछ दिखता ही नहीं अरे तुमने तो अपने फर्ज के सामने कभी कुछ देखने जानने की कोशिश ही नहीं की इस गाव की पीड़ा पूछनी हो तो इन ओर्टों से पूछो हसीना मलेक जिनकी आत्मा आज तक इस गाव की पीड़ा जेल रही है इस काओ का दर्ज जानना चाहती है तो इनकी खामोश चीखे सुनो इनमें तुम्हें वो दर्ज सुनाई देगा जो एक औरत होने के बावजूत आज तक तुने ही सुन पाई पाई सुन पाई है ? उनकी एक उनकी खामोश औरत है वहाँ बहुत शौक था ना तुझे लड़कियों का पीछा करने का अभी ते को दिखाती हूं आजा चिवानी हम तुमें गॉर्निंग दे रहें अगर इस लड़की को कुछ भी हुआ थो तुम कानुन से बच नहीं पाऊगी छोड़ दो उसे क्या रे जजबातों वाली बाई कानुन सिखाने वाले को कानुन से ही डराती है रुक ना तमाशा तो देख मैं कुछ नहीं करने वाली अब जो भी करेंगी मेरी ये मुल्गिया करेंगी जैसे तेरा कानुन इस लड़के का कुछ नहीं बिगार पाया ना क्योंकि ये माइनर है नाबालिक है तो देखते कि अभी तेरा कानुन इन लड़के का क्या बिगारता है क्योंकि ये भी तो माइनर है नाबालिक है क्या तो अब शेहर के आस्मान में जजबातों की पतंग नहीं उड़ेगी चिंगारियों के धमाके होंगे प्राइब कर दो